नमस्कार बच्चों, राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Bihar Patna में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, आज हम लोग कक्षा दसवीं के विज्ञान के अंतर्गत हमारा पर्यावरण पढ़ने जा रहे हैं। हमारा पर्यावरण में पर्यावरण का नाम तो अक्सर आप लोगों ने सुना होगा, समाचार पत्रों के माध्यम से, टीवी में प्रतिदिन न्यूज़ में कहीं ना कहीं आता रहता है। इवन अब तो ऐड में भी पर्यावरण से जुड़े ऐड भी आने लगे हैं। जी ट्वेंटी जी ट्वेंटी की जिसकी अध्यक्षता भारत ने पिछले वर्ष की, उस पे भी कई बैठकों में लगातार पर्यावरण पे चर्चा हुई। आसपास के लोग भी कहते हैं कि अब पर्यावरण पहले जैसा नहीं रहा। तो ये पहले जैसा या आज का पर्यावरण, तो ये पर्यावरण है क्या? यानी पर्यावरण को हम लोग एक और सिंपल भाषा में, आम बोलचाल की भाषा में, यानी हम जहाँ रहते हैं उसके आसपास का जो माहौल है, आसपास जो भी चीज़ें मौजूद हैं, उसे हम वातावरण कहेंगे या पर्यावरण कहेंगे। अब जहाँ हम रहते हैं, अब ऐसे सोचते हैं कि वहाँ आसपास मौजूद क्या-क्या रहते हैं। तो हम जहाँ कहीं भी रहते हैं, कुछ लोगों के घर होते हैं, आसपास कुछ वृक्ष होते हैं, कुछ जीव जंतु होते हैं, कुत्ते, बिल्ली, ऐसे छोटे बड़े कीड़े मकोड़े, सांप, कई, अगर हम ध्यान देंगे अपने आसपास तो ऐसे कई जीव जंतु रहते हैं। हमारे गार्डन के कई पौधे हैं। यानी अगर हम जहाँ कहीं भी रहते हैं तो प्रभावित क्या होते हैं, वहाँ के आसपास के रहने वाले जीव जंतुओं से, लोगों से, वहाँ मौजूद मिट्टी से, वहाँ के हवा से, पानी से, वहाँ जैसी बारिश होती है। तो इस पर्यावरण को में जो मौजूद है वो क्या है, दो तरह के घटक हैं या दो चीज़ है। एक जो जीवित है, जैसे कि मनुष्य, विभिन्न जंतु, कुत्ता, गाय, बैल, कीड़े मकोड़े, बिल्ली इत्यादि। और दूसरा एक वर्ग है जो जीवित नहीं है, पर इन जीवितों को रहने में मदद करता है, जैसे कि वहाँ की मौजूद वायु, वहाँ के मौजूद पानी। यानी अगर Patna का पानी खराब है और Patna में हम रह रहे हैं तो उससे प्रभावित कौन होगा? Patna ही के लोग होंगे, दिल्ली वाले तो नहीं होंगे। कहने का मतलब कि वहाँ जो मौजूद पानी है, वहाँ मौजूद कैसी हवा है, वहाँ की मिट्टी कैसी है, उप, उपजाऊ है, नहीं उपजाऊ है, बंजर है, रेगिस्तान है, तो उन सब से उस उस क्षेत्र में रहने वाले सारे जीव जंतु, चाहे वो जीवित जैसे भी हो, पौधे हो, जीव जंतु हो, सारे प्रभावित होते हैं। अब ये पर्यावरण ऐसे कई चीज़ों से मिलके बना है। तो इस पर्यावरण के दो घटक कौन-कौन से हो गए? एक जैविक घटक और दूसरा क्या हो गया? अजैविक घटक। इस अजैविक घटक में मनुष्य, पौधे, अलग अलग नाम नहीं लिखते हैं, सीधे जीव जंतु लिख देते हैं कि जितने भी तरह के जीव जंतु हैं वो सारे आ जाएंगे। अब अजैविक घटक में क्या होगा? सूर्य का प्रकाश, वहाँ की मौजूद मिट्टी, और क्या है? पानी, और कोई नाम याद आ रहा है? धूलकण, सबसे बड़ी बात वायु। ये सब अजैविक घटक में है। तो इन सब, ये और इन, क्या है, ये दोनों में अन्योन्याश्रय संबंध है, यानी दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। यानी ये चारों जैसे रहेंगे यहाँ के लोगों का जीवन वैसा ही होगा। इवन वैसे ही जीव जंतु, मनुष्य तो सब जगह पाए जाएंगे, पर जीव जंतु का विकास वहाँ की मिट्टी, वायु के और क्लाइमेटिक कंडीशन के अनुसार वैसे ही जीव जंतु वहाँ पाए जाएंगे और वो सरवाइव करेंगे। <coughs> और हमारी गतिविधि के कारण ये मेंटेन भी रह सकते हैं। और हमारी गतिविधि अगर गड़बड़ हुई, हम लोगों ने इसका ज़्यादा दोहन किया, तो ये प्रभावित भी होंगे। बच्चों चलते हैं कुछ बिंदुओं के माध्यम से हम लोग इस पर्यावरण को और समझते हैं। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि पर्यावरण हमारा क्या है, किसी जीव के चारों ओर फैली हुई भौतिक या अजैव और जैव कारकों से निर्मित दुनिया जिसमें वह निवास करता है एवं जिससे वह प्रभावित होता है, उसे उसका पर्यावरण या वातावरण कहते हैं। पर्यावरण का कभी-कभी डेफिनेशन आता है तो अपने शब्दों में इसको आप लिख सकते हैं कि जीव के किसी भी क्षेत्र में फैले हुए भौतिक और अभौ जैविक और अजैविक कारकों से निर्मित और वहाँ निवास करने वाले जीव जिससे प्रभावित होते हैं उसे वातावरण या पर्यावरण कहते हैं। अब पर्यावरण के अंतर्गत आता कौन-कौन है? जलमंडल, जैसे अजैविक में आप लोगों ने अभी देखा ही, स्थल मंडल, मिट्टी, वायुमंडल एवं जीवमंडल आते हैं।
जीवमंडल के सभी घटक एक दूसरे से संतुलन स्थापित कर जुड़े रहते हैं। अगर इस किसी भी जीवमंडल में जो कुछ भी जैविक और अजैविक घटक मौजूद हैं, दोनों एक दूसरे से संतुलन स्थापित करते हैं जब तक कि इसे कोई प्रभावित न करे, बाहरी वातावरण, बाहरी घटक आकर इसे डिस्टर्ब न करे। किसी भी एक घटक के असामान्य हो जाने से संपूर्ण जीवमंडल में असंतुलन की स्थिति उत्पन्न हो जाती है, जिससे सारा जीवमंडल प्रभावित होता है। यहाँ आप लोगों ने देखा कि अगर किसी भी कारण से, मनुष्य की गतिविधि, जीवों की गतिविधि से किसी से भी अगर एक भी जैविक या अजैविक घटक को प्रभावित किया जाता है तो पूरा का पूरा वो जीवमंडल प्रभावित होता है। चलते हैं अब अगले बिंदु की ओर। जीवमंडल की स्थिरता के लिए ऊर्जा और पदार्थ दोनों आवश्यक हैं। ऊर्जा हमें किससे मिलती है? सूर्य से मिलती है। और पदार्थ ज़्यादातर हमें किससे मिलती है? मिट्टी और पानी से पदार्थ। तो ये दोनों हमें आवश्यक है जीवमंडल के लिए। आगे देखते हैं, एक क्षेत्र के सभी जीव व अजैविक घटक मिलकर के एक पारितंत्र का निर्माण करते हैं। पारितंत्र या पारिस्थितिक तंत्र भी इसको कहते हैं। जीवमंडल की एक स्वपोषित संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई होती है। बच्चों, किसी भी जीवमंडल, अब एक जैसे आप एक तालाब ही ले लें, एक तालाब अपने आप में एक जीवमंडल है और इसमें क्या है, तालाब में पानी है, तालाब में घुले हुए वायु के ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड है, तलहटी में आपको कुछ मिट्टी भी मिल जाएंगे घुला हुआ है, और इसमें बहुत सारे जीव जंतु रहते हैं। तो ये पूरा क्या हो गया, एक दोनों मिलकर के क्या बनाया, पारितंत्र या पारिस्थितिक तंत्र भी इसको कहते हैं, अंग्रेजी में इसको इकोसिस्टम कहते हैं। अब ये तालाब तब तक सही ढंग से कार्य करता रहेगा और सारे जीव जंतु जिंदा रहेंगे कि जब तक कि इसमें बाहरी वातावरण से कुछ डिस्टर्ब ना किया जाए। मान लीजिए किसी एक को ख़त्म कर दिया जाए या इसमें गंदगी डाल दी जाए, तो गंदगी डालने से क्या होगा कि उसमें ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का जो पानी में लेवल है वो प्रभावित होगा, और प्रभावित होने से क्या होगा, उसमें रहने वाले जीव जंतु धीरे धीरे मर जाएंगे। किसानों का एक धान का खेत भी एक पूरा का पूरा पारितंत्र है। नदी, सागर, वन का क्षेत्र, ऐसे कोई भी ग्रासलैंड एरिया। यहाँ आपने अभी देखा कि कोई भी पारितंत्र ऑटोमेटिक सिस्टम है, यानी कोई उसे कंट्रोल नहीं करता है, पर अगर उसे डिस्टर्ब ना किया जाए तो वो अपने आप से मेंटेन रहता है। जैसे किसी वन को ही लीजिए, उसमें हिरन भी है घास खाने वाला, शेर भी है, शेर के बीच के भी और हिरन को खाने वाले जीव जंतु हैं, खरगोश भी है। तो ग्रास ईटिंग एनिमल, तो वन में आप क्या देखते हैं कि घास को हिरन खा रहा है, हिरन को फिर आ, शेर खा रहा है या चीता खा रहा है, जो भी मांसाहारी जानवर है। अब बताइए अगर शेर को ख़त्म कर दिया जाए, जैसे बहुत सारे वनों में शेरों की संख्या कम हो गई है, तो क्या हुआ कि अब हिरणों की संख्या बढ़ गई, खरगोशों की, जितने भी ग्रास ईटिंग एनिमल हैं उनकी संख्या बढ़ गई। बढ़ने से क्या होगा, धीरे धीरे वन के घास धीरे धीरे ख़त्म होने लगे। अब ये ख़त्म होने लगे और हिरणों को कोई खा नहीं रहा है तो वो बढ़ते ही जा रहे हैं, तो धीरे धीरे ये वन क्या होगा, प्रभावित होगा। अब उस वन में उनको खाने के लिए नहीं मिलेगा सामान तो क्या होगा, वन से बाहर निकलेंगे। और ऐसे कई जीवों को आजकल हम लोग जंतुओं को देखते हैं कि बाहर वन से निकल कर के आए दिन भ्रमण करते रहते हैं। उसका रीज़न है कि वनों में उनको खाना नहीं मिल रहा है तो वो खाने की तलाश में कहीं और जाते हैं। तो इस मांसाहारी जीव का होना कितना ज़रूरी है कि अभी देखिए कि चीते को हमारे यहाँ बाहर से लाया गया है, तो लोगों ने कहा भी कि चीते का इतना इम्पोर्टेंस क्यों है। तो इस चीते का जब आप पारितंत्र को समझिएगा तब समझिएगा कि इस चीते का रहना कितना ज़रूरी है, क्योंकि वो चीता ना रहा तो ये वन के सारे जीव जो है निकल कर के जीव जंतु हमारे ही आसपास रहेंगे और फिर हमारी ज़िंदगी को प्रभावित करेंगे और हम धीरे धीरे ख़त्म हो जाएंगे। तो किसी भी एक पारितंत्र में किसी भी एक चीज़ को, चाहे जैविक घटक हो या अजैविक घटक हो, कोई भी एक प्रभावित होगा तो उससे क्या होगा, वो पूरा का पूरा पारितंत्र प्रभावित होगा। चलते हैं अब कुछ अगले बिंदुओं की ओर। अब पारितंत्र को तो हम लोगों ने समझा। अब ये पारितंत्र कितने प्रकार के होते हैं? तो ये पारितंत्र दो प्रकार के होते हैं। एक प्राकृतिक पारितंत्र जो प्रकृति में मौजूद है। पारितंत्र जो प्रकृति में विद्यमान है प्राकृतिक पारितंत्र कहलाते हैं, जैसे जंगल, तालाब, सागर, झील, एक छोटा सा धान का खेत भी। तो ये सब आपका प्राकृतिक धान का खेत तो प्राकृतिक में पारितंत्र में नहीं आएगा, जंगल, तालाब, जितने वन हैं वो सब आ जाएंगे। अब आते हैं दूसरा भी एक होता है मानव निर्मित पारितंत्र, जिसको कि कहीं कहीं आपको मिलेगा कृत्रिम पारितंत्र, आर्टिफिशियल इकोसिस्टम। तो जो पारितंत्र मानव के द्वारा बनाए गए हैं उन्हें कृत्रिम पारितंत्र कहते हैं। जैसे हमारा विभिन्न खेत, हमारा छोटा सा गार्डन, शहरों में बहुत सारे ऐसे पार्क बने रहते हैं। तो ये सब हो गया मैन मेड। घर में हम लोगों हम लोग जो अपने घरों में सजाने के लिए एक छोटा सा एक्वेरियम रखते हैं, वो भी एक छोटा सा कृत्रिम पारितंत्र है। आप लोगों ने अगर एक्वेरियम को ध्यान से दे, देखा होगा तो क्या तो क्या रहता है, वायु को जाने के लिए उसमें इलेक्ट्रिसिटी के द्वारा हम लोग फिट किए रहते हैं और लगातार उसमें बुलबुले आप देखते हैं कि जाते रहते हैं, जो उसमें ऑक्सीजन की पूर्ति करता रहता है। और कुछ कुछ दिन पे क्या किया जाता है, इस एक्वेरियम को पानी को बाहर भी निकाला जाता है। क्यों निकाला जाता है कि जो उसमें जीव जंतु हैं वो अपनी गति विभिन्न जैव प्रक्रियाएं कर रहे हैं, तो उससे वो अवशिष्ट पदार्थ निकाल रहे हैं। आप लोगों ने पाचन में अभी उत्सर्जन में पढ़ा भी था कि उत्सर्जन में बहुत सारे अवशिष्ट पदार्थ होते हैं जिसे शरीर से बाहर निकालने की ज़रूरत होती है। तो ये अवशिष्ट निकल के कहाँ रहते हैं, इसी जल में। तो धीरे धीरे ये जल गंदा हो जाता है, उसे निकालने के लिए एक्वेरियम के पानी को कुछ दिनों के पश्चात बदला जाता है। तभी वो उसमें जो मछलियाँ रहती हैं जीवित रहती हैं। आप एक्सपेरिमेंट करके भी देख सकते हैं कि दो एक्वेरियम छोटे छोटे रखिए, एक का पानी कुछ समय तक इसके बाद बदलते रहिए तो देखिए उसमें मछलियों की ज़िंदगी कैसी है, और एक में आप पानी नहीं बदल के देखिए तो देखिए कि क्या मछलियों की ज़िंदगी प्रभावित हो रही है। तो ऐसे प्रयोग करके आप उन मछलियों की ज़िंदगी का तुलना कर सकते हैं कि कैसे अगर कोई भी जैविक घटक या अजैविक घटक बढ़ता या घटता है तो कैसे ज़िंदगी प्रभावित होती है। तो कितने तरह के पारितंत्र, पारित कभी कभी आता है डेफिनेशन दो नंबर में कि पारितंत्र की परिभाषा लिखें और पारितंत्र के कितने प्रकार हैं, या सिर्फ आता है कि पारितंत्र कितने प्रकार के होते हैं, तो नेचुरल और आर्टिफिशियल, और दोनों के जब भी ऐसा आए तो एग्जाम्पल भी आप ज़रूर दें। तो बच्चों यहाँ पर्यावरण, पर्यावरण में कई पारि पर्यावरण बहुत सारे पारितंत्र के जुड़ने से बना होता है। किसी भी पारितंत्र के दो घटक होते हैं, जैविक और अजैविक घटक। ये डिपेंड करता है कि किस पारितंत्र की हम चर्चा कर रहे हैं, उससे उससे उसके जैविक और अजैविक घटक प्रभावित होंगे। अब चलते हैं आगे और देखते हैं क्या है। हम लोगों ने दो घटक की चर्चा की, जैविक घटक और अजैविक घटक। तो अजैविक घटक क्या है? प्रकृति के वे घटक जिनमें जीवन नहीं है किंतु जीवन को आधार प्रदान करते हैं, यानी जीवन को सुलभ बनाते हैं, जिंदा रहने के लिए वो मटेरियल प्रोवाइड करते हैं, उसे अजैविक घटक कहते हैं।
सभी निर्जीव घटक जैसे हवा, पानी, मिट्टी, सूर्य का प्रकाश, ताप एवं खनिज आदि मिलकर अजैविक घटक बनाते हैं। दूसरा घटक क्या है? दूसरा घटक है जैविक घटक। प्रकृति के वे घटक जिनमें जीवन है जैविक घटक कहलाते हैं, जैसे पौधे, पशु, सूक्ष्मजीव इत्यादि मिलकर जैविक घटक बनाते हैं। अब इन दोनों के बारे में बच्चों थोड़ी विस्तृत जानकारी हम लोग आगे लेंगे। तो अब जानते हैं कि जैविक घटक क्या, अजैविक घटक को तो आप लोगों ने समझा कि मिट्टी, पानी, वायु ये सब है। आप अलग अलग स्थल पे जाएंगे तो देखेंगे कि वहाँ की हवा, मिट्टी, पानी में फ़र्क है। आपको पानी के टेस्ट में फ़र्क नज़र आएगा। आप स्थल पे रहिए तो वहाँ छायादार वृक्ष मिलेंगे, ज़्यादातर ब्रांचेज वाले ट्रीज मिलेंगे। आप हिली स्टेशन पे चले जाइए तो वहाँ क्या रहते हैं, लंबे लंबे वृक्ष रहते हैं और शंकुकार रहते हैं। तो अलग अलग स्थानों पे जाकर के समुद्र के तट के पास जाइए तो वहाँ एक अलग तरह के पौधे होते हैं, जीव जंतु भी अलग तरीके के होते हैं। वहाँ के लो, अगर लोगों का भी आप देखिएगा जीवन शैली, तो जीवन शैली भी उससे प्रभावित होता है। हिली एरिया के लोगों की जीवन शैली अलग होगी, समुद्र तट पे रहने वाले लोगों की जीवन शैली अलग होती है और स्थल पे, स्थलीय भाग, मैदानी भाग में रहने वालों की जीवन शैली अलग होती है। तो अपने ही देश में हम अलग अलग स्थलों पर अलग अलग जीवन शैली को देखते हैं। क्यों ये होता है? क्योंकि अजैविक घटक से जीवों की जीवन शैली भी प्रभावित होती है, उनके खान पान, रहने का तरीका और जीने का तरीका। अब चलते हैं जैविक घटक की ओर। बच्चों जैविक घटक को तीन वर्गों में बांटा गया है। ये तीन वर्ग कौन-कौन से हैं? उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटनकर्ता। इन तीनों में बांटा गया है। अब उत्पादक क्या है? हम लोग पोषण में भी इसे पढ़े हैं, स्वपोषी जिसे कहते हैं कि सभी हरे पौधे एवं नील हरित शैवाल जिनमें अपना भोजन स्वयं बनाने की क्षमता हो, वे उत्पादक कहलाते हैं। यानी जो सूर्य की रोशनी से ऊर्जा लेकर के और उसे यानी सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में जो परिवर्तित करते हैं वे उत्पादक कहलाते हैं। ठीक है। और उपभोक्ता क्या है? ऐसे जीव जो उत्पादक पर अपने भोजन के लिए प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से निर्भर करते हैं, उपभोक्ता कहलाते हैं। प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप क्या हुआ? प्रत्यक्ष हुआ जो सीधे पौधों या पौधों के उत्पाद को खाते हैं, जैसे शाकाहारी जीव।
गाय हो गया, भैंस हो गया, कुत, कुत्ते हो गए, बिल्लियाँ हो गया, ऐसे बहुत खरगोश हैं, ऐसे बहुत सारे जीव हैं जो सीधे पौधों को या पौधों से उत्पादित भोजन को करते हैं। और परोक्ष क्या हो गया, यानी सीधे वो पौधों या पौधों से उत्पादित अन्न को नहीं खाते हैं, पर पौधों को खाने वाले जीव पर निर्भर रहते हैं, जैसे कि मांसाहारी जीव। इसी तो वो क्या कहलाएंगे, वो परोक्ष रूप से पौधों पे या उत्पादक पे निर्भर हैं। अब तीसरा आते हैं जैविक घटक में अपघटनकर्ता। ये अपघटनकर्ता क्या है, इसे अंग्रेजी में डिकम्पोजर कहते हैं। अपघटनकर्ता को आ, हम लोग वातावरण के सफाईकर्ता के रूप में से के नाम से भी जानते हैं, इन्वायरमेंट क्लीनर के नाम से जानते हैं। क्यों, कैसे ये इन्वायरमेंट क्लीनर है? तो ये मृत उत्पादक और उपभोक्ताओं का अपघटन करते हैं। यानी जब ये पौधे जीव जंतु मर जाते हैं तो इनके बॉडी के कॉम्प्लेक्स मटेरियल को तोड़कर सिंपलेस्ट फॉर्म में लाकर वातावरण में, मिट्टी में उसे मिक्स करते हैं, और जिसका फिर से उपयोग पौधे मिट्टी से उसको अवशोषित करके करते हैं। तो अपघटनकर्ता इस तरीके से बार बार पृथ्वी को या जीवमंडल को, पर्यावरण को क्लीन करने का सिर्फ अपघटनकर्ता ही कार्य करते हैं। बच्चों, यहाँ अपघटनकर्ता का भी एक लिमिटेशन है, यानी ये जो डिकम्पोजर हैं ये कैसे डिकम्पोज करते हैं मटेरियल को। तो हम लोगों ने पोषण में पढ़ा था कि पोषण, कार्बोहाइड्रेट का पोषण अलग एंजाइम करते हैं, प्रोटीन का पोषण अलग एंजाइम करते हैं, वसा का पोषण अलग एंजाइम करते हैं। यानी एक ही एंजाइम तीनों का पोषण नहीं करते हैं, डिकम्पोज नहीं करते हैं, उसको स्मॉलेस्ट फॉर्म में नहीं तोड़ते हैं। यही यानी एंजाइम, हर एक एंजाइम एक विशेष तरह का कार्य करता है। तो डिकम्पोजर के पास भी जो एंजाइम है वो, वो कुछ सिर्फ जैविक घटक को ही तोड़ पाते हैं। इसीलिए क्या देखा आप लोगों ने, उत्पादक और उपभोक्ता ये दोनों जीवित हैं, तो ऐसे मटेरियल को वो तोड़ने में एंजाइम के द्वारा सक्षम है। पर मनुष्यों के द्वारा ऐसे बहुत सारे पदार्थ का इस्तेमाल होता है जिसको कि अपघटन करता अपघटित नहीं कर पाते हैं, तो वो पृथ्वी पर यूं ही पड़े रहते हैं। और इसके लिए, इसको ख़त्म करने के लिए अलग तरीके की आवश्यकता होती है।
और ऐसे मटेरियल को हम लोग दो में बांटते हैं, जैव निम्नीकरणीय और अजैव निम्नीकरणीय। तो जैव निम्नीकरणीय किसे कहते हैं? जैव निम्नीकरणीय उसे कहते हैं कि जो अपघटन के द्वारा, अपघटन जैव निम्नीकरणीय किसे कहते हैं? जो अपघटनकर्ता के द्वारा, डीकम्पोजर के द्वारा, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा, सूक्ष्मजीवियों के द्वारा अपघटित करके वातावरण में मिक्स करने में हेल्प करते हैं, वो जैव निम्नीकरणीय कहलाएंगे। जैसे हमारे घरों से निकले हुए फलों सब्जियों के छिलके, हमारा उत्पादक उपभोक्ता हो गए, हमारे कपड़े, जूट, ऐसे बहुत सारे सामान अगर अपने आसपास देखिएगा तो आपको मिलेगा। तो ये सब आसानी से कुछ दिन में अगर हम फेंक देते हैं तो अपघटित होकर के वातावरण में मिल जाते हैं। पर हमारे द्वारा जैसे उपयोग किया हुआ ये पेन ही अभी मेरे हाथ में है, ये मेरे चश्मे का फ्रेम है, और अगर ये ग्ला, ये ग्लास हो या प्लास्टिक का हो, दोनों कंडीशन में तो, और ये जो मेटल मैं पहनी हुई हूँ, तो अगर हम लोग अपने शरीर को भी देखें तो हम लोगों को बहुत कुछ मिल जाएगा कि जिसको ये अपघटनकर्ता का एंजाइम यहाँ यहाँ कार्य नहीं करेगा। तो ये सब क्या कहलाएंगे? ये सब अजैव निम्नीकरणीय पदार्थ कहलाएंगे। बच्चों, आप जैव निम्नीकरणीय अजैव निम्नीकरणीय तो पढ़े, साथ साथ हम लोगों ने देखा कि उत्पादक उपभोक्ता को जाना। अब इसी से जुड़ा हुआ कि कौन किसको खाता है और इसे किस नाम से जानते हैं, कैसे समझते हैं कि कौन किसको खाता है। तो इसे एक नाम से जानते हैं बच्चों, जिसे कहते हैं आहार श्रृंखला। यानी पर्यावरण में घास को खाने वाला कोई जीव है, शाकाहारी जीव, और उस शाकाहारी जीव को खाने वाला कोई और है। चलिए बच्चों, आहार श्रृंखला की हम लोग परिभाषा को देखते हैं। यह एक ऐसी श्रृंखला है जिसमें एक जीव दूसरे जीव को भोजन के रूप में खाते हैं। बच्चों, यहाँ एक एग्जाम्पल भी दिया हुआ है, जैसे घास है, घास को कौन खा रहा है? हिरन खा रहा है। और हिरन को कौन खा रहा है? तो शेर खा रहा है। ये वन ज, या जंगल की एक आहार श्रृंखला है। ऐसी कई आहार श्रृंखलाएं अपने आसपास को ढूंढ करके आप स्वयं भी तैयार कर सकते हैं। आप अपने विद्यालय का एक छोटा सा एरिया लेकर के आप देख सकते हैं कि उस वहाँ अगर घास है तो उस घास को कौन खा रहा है और फिर उसको कौन खा रहा है। तो ऐसे आहार श्रृंखला का आप स्वयं भी निर्माण कर सकते हैं। अब बच्चों, जैसे वन में घास है, बहुत सारे पेड़ हैं, उत्पादक के रूप में। तो क्या उस घास को सिर्फ हिरन ही खा रहा है, कोई और नहीं खा रहा है? क्या इसे और भी कोई खा रहा है? तो इस घास को खरगोश भी खा रहे हैं, अगर वहाँ गाय है तो वो भी खा रहे हैं। आप बहुत सारे ज़ेबरा का देखते हैं, गर्दन लंबा है और वो गर्दन से पत्त पेड़ों के पत्तों को खाते हैं। हाथी भी शाकाहारी जानवर है। तो कहने का मतलब कि एक पेड़ या एक घास से कई घास खाने वाले पौधे, घास खाने वाले जंतु हैं। अब उस जंतु को सिर्फ शेर ही नहीं खा रहा है, ऐसे बहुत सारे मांसाहारी जीव होंगे, वो उनको खाएंगे। तो ये जो आहार श्रृंखला है एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, ओवरलैप्ड है। तो इस ओवरलैप्ड आहार श्रृंखला, आहार ये जो एक दूसरे से जुड़े, इस घास को, जैसे ये घास है तो इसको हरिण भी खा रहा है, खरगोश भी खा रहा है, चूहा भी ग्रा ग्रास तो नहीं खाता है पर जो पौधों से जो अन्न उपजते हैं उसको खाता है। तो ये बहुत सारे जो उत्पादक को इस्तेमाल करने वाले शाकाहारी जीव हैं, ये एक साथ बहुत सारे हैं। अब इनको भी कई लोग खा रहे हैं। तो ये दोनों मिलकर के पूरा एक आहार श्रृंखला का नेटवर्क बनाते हैं जिसे आहार जाल कहते हैं। अब देखते हैं कि आहार जाल को हम लोग परिभाषित कैसे कर सकते हैं। तो आहार जाल को कैसे परिभाषित करेंगे? आहार श्रृंखलाएं आपस में प्राकृतिक रूप से जुड़ी होती हैं, जो एक जाल का रूप धारण कर लेती हैं उसे आहार जाल कहते हैं। अब यहाँ देखिए, एक एग्जाम्पल से मैंने समझाने का प्रयास किया है कि जैसे पौधे हैं तो पौधे को ग्रास हॉपर एक बहुत छोटा सा हरे रंग का कीड़ा होता है जिसे कि ग्रास हॉपर कहते हैं। बरसात के दिनों में आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे। पौधे को खरगोश भी खाता है, पौधे से उत्पन्न अनाज को चूहे भी खाते हैं। अब खरगोश को कौन है? खरगोश को सीधे बाज भी खा सकता है, खरगोश को बीच में कोई और जानवर भी खा सकता है, चूहे को सांप खाता है, सांप को भी बाज खा रहा है और चूहा को डायरेक्ट भी बाज खा सकता है। ग्रास हॉपर को गिरगिट खा रहा है और गिरगिट को बाज खा रहा है। ग्रास हॉपर को क्या है, डायरेक्ट भी बाज खा सकता है, ग्रास हॉपर को बगुला भी खा सकता है। बड़े जो पक्षी हैं, बड़े छोटे पक्षी बहुत सारे ऐसे हैं जो ऐसे छोटे कीड़ों को खाते हैं। तो आप लोगों ने क्या देखा, ये घास पारितंत्र में स्थित आहार जाल है। तो यहाँ कई आप देखें कि पौधे को ग्रास हॉपर, गिरगिट, बाज खाया, ये एक आहार श्रृंखला है। पौधे को खरगोश बाज खाया, यह दूसरी आहार श्रृंखला है। पौधे को चूहा, सांप, बाज खाया, ये तीसरी आहार श्रृंखला है। और पौधा ग्रास होपर सीधे बाज खाया तो ये चौथी, पौधे चूहा चूहे को सीधे बाज खाया तो पांचवी। कहने का मतलब कि यहाँ चार चार पांच पांच आहार श्रृंखलाएं एक दूसरे से मिली हुई हैं। तो ऐसी ही मिली हुई आहार श्रृंखलाओं को आहार जाल कहते हैं। तो हम समझते हैं बच्चों कि आप भी अपने आसपास ऐसे आहार श्रृंखला और आहार जालों के नेटवर्क का खुद से अभ्यास कीजिए और स्वयं से तैयार कीजिए कि क्या ऐसी आहार श्रृंखला और आहार जाल का निर्माण अपने आसपास की प्रकृति को, पर्यावरण को देख करके आप लोग तैयार कर सकते हैं क्या। तैयार कीजिए, अपनी कॉपी में इसे नोट कीजिए और अगली कक्षा में मिलते हैं फिर इसी पर्यावरण से जुड़े हुए कुछ अन्य टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।